वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम ये करेंगे अंडरस्टैंडिंग द टेक्स्ट। ये तीन क्वेश्चन हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does Douglas make clear to the reader the sense of panic that gripped him as he almost drowned. जो डगलस है वो पाठकों को कैसे स्पष्ट करता है सेंस ऑफ पैनिक, जो सेंस है पैनिक की, डर की, जिसने उसको जकड़ रखा था जब वो डूब रहा था। डिस्क्राइब द डिटेल्स, वो डिटेल्स बताइए that have made the description vivid, जो इसको आ, स्पष्ट करती है। विविड का मतलब होता है स्पष्ट, क्लियर करती है। विविड का मतलब होता है टू क्लियर। तो देखिए बच्चों, इसके अंदर फर्स्ट लाइन आप क्वेश्चन में से लिख सकते हैं। तो फर्स्ट लाइन के अंदर आप लिख सकते हैं the description made by the Douglas regarding his drowning is vivid, vivid हैं। आगे आप क्या करेंगे, आग एक क्वेश्चन आपने किया था सीरीज ऑफ इमोशंस, कैसी इमोशंस थी वाइल डगलस वाज ड्राउनिंग, पूरा वही इसके अंदर जो उस क्वेश्चन का आंसर था इसके अंदर वही लिखना है। तो आपका जो एक जो क्वेश्चन है वो तैयार हो जाता है। चलिए देखते हैं कैसे। जैसे मान लो अगर आप इस क्वेश्चन को करेंगे तो आप इसको आ, कैसे कर सकते हैं। तो फर्स्ट लाइन में जैसे मैंने आपको बताया आप ऐड कर सकते हैं the description made by Douglas E are quite vivid, काफ़ी क्लियर हैं। आगे आपने वो लिखना है सीरीज ऑफ इमोशंस, तो आप लिख सकते हैं one day Douglas was sitting on the side of the pool, बैठा हुआ था साइड ऑफ द पूल, ठीक है। सडनली ए देखिए यहाँ पे ए बिग बॉय केम, ए जहाँ ना केम एंड आया तो क्या किया उसको, and tossed him into the pool, उसको फेंक दिया पूल के अंदर। अब क्या हुआ, he was frightened, I was frightened, आप लिखेंगे he was frightened but not much, या but not frightened out of his wits, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। आ, आगे है on the way down I he planned, I की जगह आप ही करेंगे। क्या प्लान था, he would make a big jump, कि वो एक बड़ा जंप लगाएगा, ठीक है। आ, अब क्या हुआ, हाँ he summoned all, I summoned all my strength, he summoned all his strength कर सकते हैं, है ना। And made what I thought was a great spring, मतलब जहाँ से आप लिख सकते हैं ही मेड ए बिग जंप, उसने एक बड़ा जंप लगाया, लेकिन जंप से क्या होगा देखिए, ही केम अप स्लोली, बड़े धीरे धीरे आया। आप जहाँ से लिख सकते हैं आई केम अप की जगह ही लिख सकते हैं, ही केम अप स्लोली, तो ही हाँ केम अप स्लोली आगे लिख सकते हैं आप ही वाज सफोकेटिंग, आई की जगह वो सफोकेटिंग कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आप आगे आप कहाँ पे लिखेंगे, आ, हाँ एक ग्रे ही आगे लिख, आई ट्राइड की जगह he tried to bring his legs up, जहाँ पे आप ये लिख लेंगे। आगे लिख सकते हैं a great force was pulling me की जगह आ जाएगा हिम, पुलिंग हिम अंडर, उसको खींच रही थी। आई स्क्रीम्ड, ही स्क्राई, स्क्रीम जहाँ ही क्राइड वो चलाया, बट नो साउंड केम, ऐसे भी लिख सकते हैं, जहाँ but only the water heard, है ना। फिर आगे लिख सकते हैं स्ट्रेंथ, हाँ he had lost all his breath, वो अपनी सांस खो चुका था। तो I was getting but I remember the stage, हाँ नो, अब वो क्या सेकंड टाइम हाँ नीचे जा रहा था, तो देखिए आई स्ट्रक, हाँ बट आई रिमेंबर्ड, हाँ जहाँ जहाँ एक लाइन लिखनी थी, ही हैड, आई की जगह ही करेंगे, he had started on load on the long journey back to the bottom of the pool, दोबारा वो जाना शुरू हो गया, ठीक है। अब अगेन उसने क्या किया, again he made a big jump, फिर उसने जंप लगाया, लेकिन क्या हुआ, जंप लगाने पर दोबारा क्या हुआ, देखिए ये बेंट डाउन एंडलेसली स्टार्क, हाँ आ, लेकिन जब वो नीचे जा रहा था तब उसकी इमोशंस क्या थी, ही बेंट डाउन, आगे हाँ इसमें लिख सकते हैं कंप्लीट स्टार्क टेरर का मतलब था कंप्लीट टेरर सीज्ड हिम, मी की जगह हिम कर देंगे, छा गया, ठीक है। Even the screams only my the and the midst of the came touch of the reason, हाँ I must remember to jump, at last I felt the tiles, हाँ आई जम्प्ड विद, हाँ जहाँ लिखेंगे again he jumped made a big jump, उसने जंप लगाया, लेकिन क्या हुआ, but the jump made no difference, ये लाइन लिखेंगे। उसके बाद आप stark I shook the remembers, अब क्या हुआ, सेकंड टाइम उसने जंप लगाया तो देखिए shook and trembled with fright my legs, हाँ अब क्या हुआ, हाँ लेकिन अब फिर आ, उस आ, जो है जंप लगाया, लेकिन but it made no difference, कोई डिफरेंस नहीं। फिर क्या हुआ, आप लिख सकते हैं then he started down a third time, तीसरी बार वो आई की जगह ही कर देंगे, तीसरी बार डूबना शुरू हो गया, तीसरे हाँ अब क्या हुआ जब तीसरी बार, then all he stopped all efforts, then all efforts ceased, ceased इसकी जगह he stopped all efforts and हाँ आई आई की जगह ही रिलैक्स्ड कर देंगे, and a blackness swept over my brain, तो आप जहाँ पे लिखेंगे a blackness swept over his brain, ठीक है। फिर अब क्या हुआ, there was no more panic, it was quiet and peaceful, ये लिख सकते हैं आप। आ, उसके बाद हाँ इट वाज नाइस, जी अच्छा लग रहा था। आ, तो हाँ तो ये उसका पूरा एक्सपीरियंस आ गया जो आपने, तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन का जो आंसर बना सकते हैं। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन है, how did Douglas overcome his fear of water, अपने पानी के डर को कैसे काबू पाता है। देखिए पहली बात तो है कि जो डगलस है he had fear of water, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है he had fear of water, ये देखिए हॉन्टिंग फियर ऑफ वाटर। इससे क्या हुआ, इट डिप्राइव्ड मी की जगह him of the joy of canoeing, boating and swimming, उससे वो वंचित हो गया। अब इससे क्या हुआ, ही डिस आई की जगह ही करेंगे, he decided to get an instructor, उसने एक इंस्ट्रक्टर की सर्विस लेनी चाहिए। आगे आप लिख सकते हैं the instructor was an experienced person, भी एक लाइन ऐड कर सकते हैं। He put I the instructor put a belt around me की जगह हिम कर देंगे। आगे आप लिखेंगे a rope was attach to the belt. फिर लिखेंगे it went through a pulley, pulley से ऊपर जो रस्सा जाता था। आगे the pulley ran on on an overhead cable, एक ऊपर केबल लगी थी आ, लोहे की तार, उसके ऊपर से जो पुली गुजरती थी। आगे he held on to the end of the rope, मतलब जहाँ पे इंस्ट्रक्टर रहे ही उसने पकड़ा हुआ था। आगे then the writer went back and forth across the pool, आगे पीछे गया क्योंकि उसने रस्सा पकड़ा हुआ था। uh, इस ही the instructor taught him to put हाँ टू पुट हिज फेस, किसका, राइटर का, under the water and exhale, कैसे सांस छोड़ना है, एंड रेस माई की जगह हिज नोज एंड इनहेल, कैसे नाक ऊपर करनी है और कैसे सांस छोड़नी है। ठीक है, देखिए me kick, the instructor also taught him how to kick his legs in the water, कैसे लेग्स को किक करना है। uh, यहाँ पे देखिए, हाँ थस, हाँ जीत है। अब क्या हुआ कि he made Douglas, he made Douglas a swimmer, he made a swimmer out of Douglas, इस तरह स्विमर। लेकिन इसमें और भी ऐड करना है। देखिए how did Douglas overcome his fear of water, हमारा क्वेश्चन ये था। लेकिन ही हाँ the instructor was finished but I was, it means he still has some fear, उसके मन में अभी भी कुछ डर था। इस डर को दूर करने के लिए क्या हुआ, so I went to Lake Went, आई की जगह आप ही करेंगे, so he went to Lake Wentworth in New Hampshire, full stop लगा देंगे आगे। तो वहाँ पे क्या किया, आप लिखेंगे he swam two miles across the lake, दो माइल उसने पार किए। फिर क्या हुआ, only once did the terror return, एक बार जो है डर आया, ठीक है, आ, लेकिन आ, हाँ he paid no attention to it, लेकिन राइटर ने इसकी और आप लाइन ऐड कर सकते हैं, इसकी और कोई ध्यान नहीं दिया, and he kept on swimming. इसके बाद देखिए यहाँ पे yet I had residual doubts, तो आप लिख सकते हैं yet he had residual doubts, अभी भी उसको कुछ शक था, तो इसके लिए उसने क्या किया, तो जहाँ देखिए वार्म लेक की बात कर रहा है, आप लिख सकते हैं then he went to Warm Lake the next morning, I की जगह आप ही करेंगे, ही स्ट्रिप्ड, उसने कपड़े उतारे, and dived into the lake and swam across the other shore and back. अब जहाँ आप फुल स्टॉप लगा लेंगे, आप भी लिखेंगे I shouted with joy, he shouted with joy, ठीक है। आ, आगे आप देखिए I had conquered my fear of water, आप लिखेंगे ही हैड कंक्वर्ड माई की जगह हिज फियर ऑफ वाटर। इस तरह से आप जो है इस क्वेश्चन का बच्चों आंसर बना लेंगे। आगे देखिए थर्ड क्वेश्चन है, why does Douglas as an adult recount a childhood experience of terror And his conquering it, conquering of it. देखिए जो डगलस है वो अपने चाइल्डहुड का एक्सपीरियंस ही क्यों बताता है आतंक का और इसको कैसे विजय पाने का। What larger meaning does he draw from this experience, क्या उसका लार्जर मीनिंग इसे ड्रा करता है। अब देखिए उसका जो एक्सपीरियंस था इसमें पूल के अंदर जो है डूबने का, तो ये जहाँ पे डगलस क्या था कि वाई का आंसर क्या है, क्यों वो बताना चाहता है। Here Douglas this experience has unfolded him a great fact of life. जो उसका जो अनुभव था वहाँ पे डूबने का, उसको लाइफ के एक बहुत बड़ा फैक्ट बताया था, अनफोल्ड किया था उसके लिए, तो इसलिए वो हमसे शेयर करना चाहता था। अब क्या मीनिंग दे, क्या मैसेज देना चाहता, तो देखिए जहाँ पे लिखा है the experience had deep meaning for me. तो आप लिख सकते हैं this experience had a deep meaning for Douglas, so he wants to share this experience with us, हमारे साथ शेयर करना चाहता था। अब क्या मैसेज देना चाहता था, वहाँ पे आप लिख सकते हैं there is terror only in the fear of death as Roosevelt knew when he all we have to fear is fear. तो देखिए यहाँ पे डगलस हमें बताना चाहता है कि there is no fear in the death, कि डेथ के अंदर कोई भी फियर नहीं है, क्योंकि जब वो थर्ड टाइम में डूबा था तो आपने पढ़ा होगा कि एवरी देयर वाज पीस, वहाँ पे बिल्कुल शांति थी, he was relaxed third time वो, तो there was no fear in death. All आगे लास्ट में आप लिख सकते हैं all we have to fear is fear itself. तो इस तरह से बच्चों आप ये तीन क्वेश्चन तैयार करेंगे। बच्चों जैसे मैं हमने ये तीन क्वेश्चन बताया आपको कि कैसे बुक से आपने ये खुद तैयार करने हैं, तो देखिए यहाँ पे फिर मैं वही तीन क्वेश्चन लेता हूँ। How does Douglas make clear to the reader the sense of the panic that gripped him as he almost drowned? Describe the details that have made the description vivid. देखिए the description of feelings and emotions while Douglas was drowning is quite vivid, स्पष्ट है। He was thrown into the pool, वो पूल में फेंका गया, बाई ए स्ट्रॉन्ग बॉय, एक स्ट्रॉन्ग लड़के के द्वारा। He at once went to the bottom, वो एकदम जो है तल पर चला गया। ही मेड ए प्लान, उसने एक योजना बनाई। क्या योजना थी? That he would hit the bottom, वो बॉटम से टकराएगा, and make a big jump, एक बड़ा जंप लगाएगा, टू द सरफेस, सरफेस के ऊपर। But the jump made no difference, jump से कोई भी डिफरेंस नहीं पड़ा। He came up very slowly, बहुत धीरे धीरे आया। ही ग्रू पैनिकी, वो डर गया। आगे देखिए, ही वाज सफोकेटिंग, वो सफोकेट कर रहा था। ही ट्राइड टू क्राई, उसने क्राई करने की कोशिश की, but no sound came. He tried to bring his legs up, उसने लेग्स अप करने की कोशिश की, but a great force was pulling him under, उसको खींच रही थी। He had started his journey back to the bottom. Complete terror seized him, उसके ऊपर आतंक छा गया। He was crying under water, he was stiff with fear, he felt the tiles under him, he jumped with all his might, ताकत से उतना, but again it made no difference. He started down a third time, now he stopped All efforts. He relaxed. There was no more panic. He was feeling nice. Everything blanked out. The curtain of life fell. जीवन रूपी पर्दा गिर गया। But luckily before he was dead, he was taken out of the pool and saved. Next question था, how did Douglas overcome his fear of water? देखिए, the writer had fear of water. He took the services of an instructor. The instructor trained him different swimming techniques. Uh, at last, the writer had learned swimming, but he had some fears and doubts. In order to remove fear, he went to Lake Wentworth in New Hampshire. He swam 2 miles across the lake. उसने 2 माइल पार किए। Fear and terror would return. डर और जो आतंक आ गया। बट फॉर मोमेंट, एक क्षण के लिए। Yet he had residual doubts, अभी भी शक था। To remove all his doubts, शकों को दूर, अपना शक को दूर करने के लिए। He camped by the side of warm lake. He swam across the other shore, वो दूसरे किनारे तक पार किया। एंड बैक, वापस आया। He shouted with joy. He had, क्या था? He had conquered his fear of water. उसने अपने पानी के डर पर विजय पा ली थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक था, Why does Douglas as an adult recount a childhood experience of the terror and his conquering it of it? What larger meaning does he draw from uh, this experience? देखिए आप लिख सकते हैं, Douglas childhood experience had unfolded to him a great fact of life. He wanted to share it with all human beings. That is why he recounted, recounted his experience in vivid details. Vivid होता है clear. He told that we should not fear of death. हमें बताता कि हमें डेथ से नहीं डरना चाहिए। क्यों? Because there is peace in death. Death के अंदर पीस होती है। All we have to fear, जो हमें डरना है, is fear itself, डर से ही डरना है हमें। एक और आप क्वेश्चन तैयार करेंगे इसके अंदर। What did the writer remember when he come to himself after the misadventure at that at the pool? उसको क्या याद आया जब वो नदी से पूल के बाहर था, तो उसको क्या बात याद आती है? He remembered that he was lying on his stomach. उसको याद आया कि वो पेट के बल लेटा हुआ था। बिसाइड द पूल, पूल के किनारे। He was vomiting, वो उल्टियाँ कर रहा था। द चैप होता लड़का, the chap who had thrown him, जिसने उसको फेंका था। इन वाज सेइंग, वो कह रहा था, what I was only fooling, मैं मूर्ख बना रहा था। Someone said the kid nearly died, कोई कह रहा था ये लड़का लगभग मर गया था। तो आज के लिए इतना ही। Thanks a lot.